नमस्कार दोस्तों, क्विक InsPire यूट्यूब चैनल में आप सभी का हार्दिक स्वागत है। दोस्तों, महिला के इस अंग पर तिल का होना उसे भाग्यशाली बनाता है। जी हाँ दोस्तों, आज के इस वीडियो में यही जानेंगे कि किसी महिला के इस अंग पर तिल का होना उसे भाग्यशाली कैसे बनाता है। लेकिन दोस्तों, कौन से अंग पर, तो इसके लिए आपको वीडियो अंत तक देखना होगा और अच्छे से समझना होगा। सबसे पहले तो कृपया इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, क्योंकि बाद में आप वीडियो को लाइक करना भूल जाते हैं। और दोस्तों, रोजाना इसी प्रकार के वीडियो देखने के लिए आप हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर दबाएं, ताकि हर रोज नए वीडियो आप आसानी से देख सकें। अब चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों, अगर ध्यान दिया जाए तो महिलाओं का शरीर खुद में ढेर सारे राज समाये हुए रखता है। इसी तरह उनके शरीर के अंगों पर मौजूद काला तिल उनके चरित्र के बारे में कई गुप्त राज भी खोलता है। ज्योतिष के अभिन्न अंग समुद्रशास्त्र में बताया गया है कि हर एक तिल का कोई ना कोई मतलब जरूर होता है। कौन सा तिल कहाँ मौजूद है और उस तिल का क्या मतलब है, यह हर कोई जानने को बेताब रहता है। हर पुरुष और महिला के शरीर पर तिल जरूर मौजूद होता है, लेकिन आज हम केवल महिलाओं के बारे में ही बताएंगे और ऐसे राज बताएंगे जो शायद उन्हें खुद भी ना मालूम हो। महिलाओं के शरीर के किस अंग पर कौन सा तिल है और उसका क्या महत्व है, दोस्तों आज के इस वीडियो में यही बताएंगे। और यही नहीं, इससे उस महिला के चरित्र का भी पता चलेगा। तो आइए दोस्तों, अब इस वीडियो के माध्यम से इन बातों के बारे में विस्तार से जानते हैं। नंबर एक, नाभि पर तिल। जी हाँ दोस्तों, समुद्रशास्त्र में पेट पर मौजूद तिल को शुभ नहीं माना जाता है। यह व्यक्ति के दुर्भाग्य का सूचक माना जाता है। ऐसे व्यक्ति भोजन के शौकीन होते हैं, लेकिन तिल अगर नाभि के आसपास हो तब व्यक्ति को धन समृद्धि की प्राप्ति होती है। नंबर दो, पीठ पर तिल। जी हाँ दोस्तों, यदि किसी महिला की पीठ पर काला तिल है तो वह महिला चरित्र से काफी रोमांटिक होती है। यही नहीं, ऐसी महिलाएं कमाती भी खूब हैं और उड़ाती भी खूब हैं। नंबर तीन, माथे पर तिल। दोस्तों, यदि आपके माथे पर दाईं ओर पर तिल है तो इसका मतलब यह है कि आप अमीर और स्वस्थ रहेंगे। इसका यह भी मतलब होता है कि आपको भगवान में भी अति आस्था होगी। नंबर चार, तर्जनी उंगली पर तिल। जी हाँ दोस्तों, जिस महिला की तर्जनी वाली उंगली पर तिल होता है वह धनवान तो होती ही है, पर साथ ही उसके ढेर सारे शत्रु भी बन जाते हैं, जिससे वह परेशान रहती है। नंबर पाँच, नाभि के नीचे तिल। जी हाँ दोस्तों, जिस महिला के नाभि के थोड़ा नीचे तिल होता है उसे धन की कमी कभी नहीं रहती।
नंबर छः, गर्दन पर तिल। दोस्तों, गर्दन पर तिल होना अच्छे व्यक्तित्व की निशानी होती है। ऐसी महिलाएं अपने बारे में कम बल्कि दूसरों के बारे में ज़्यादा चिंता और ख्याल रखती हैं। ये जिसके करीब होती हैं उनके लिए कुछ भी कर गुजरने के लिए तैयार होती हैं। तो दोस्तों, इस प्रकार आप किसी भाग्यशाली महिला को उसके शरीर पर तिलों के आधार पर पहचान सकते हैं और उसके चरित्र के बारे में भी अच्छी प्रकार से जान सकते हैं। दोस्तों, आज का वीडियो बस यहीं तक। वीडियो आपको कैसा लगा हमें comment करके ज़रूर बताएं। दोस्तों, वीडियो को लाइक करें और इसे फेसबुक और व्हाट्सएप पर भी ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। और इसी तरह के वीडियो देखने के लिए आप हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन भी दबा लें ताकि हर रोज़ नए वीडियो आप आसानी से देख सकें। दोस्तों, फिर मुलाकात होती है एक नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।